हेलो दोस्तों दोस्तों ये है अपनी वीडियो नंबर नाइन। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि डोम क्या होती है, आईडीज़ क्या होती है, क्लासेस क्या होती है, एलिमेंट एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं, selector क्या होते हैं, ठीक है, इन सब के बारे में। ठीक है, देखो सबसे पहले बना लेते हैं फाइल। तो मैं देखो C S S internal C S S use करूँगा, ठीक है, वो इजी रहेगी आपको समझाने में भी और मेरे को कोड करने में भी, ठीक है। बाकी वरना बार बार टेब स्विच करूँगा तो काफ़ी दिक्कत होगी, ठीक है। Video number number nine, okay. अब देखो सबसे पहले मैंने बताया था इंटरनल सी एस एस कैसे लिखते हैं, सिंपल है, स्टाइल डाल दो, यहाँ पे स्टार्ट कर दो, C S S start here. और मैंने कमेंट की बात की थी, कमेंट क्या होता है, तो कमेंट वही है जो H T M L में होता है, वो इसमें कमेंट होता है। बाय the way अगर आपने अभी तक प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं की तो आप एक्सेस कर सकते हो, ताकि आपको कोर्स स्टार्टिंग से देखो, बीच से ना देखना पड़े, ठीक है, तो आपको इतनी दिक्कत ना हो, ठीक है। तो हम यहाँ से सी एस एस चालू करेंगे, ठीक है। अब देखो सबसे पहले सबसे पहले देखते हैं डोम क्या होती है। डोम तो देखो डोम होती है आपका जो एक वेबसाइट है वो जैसे ही आपके ब्राउज़र में लोड होती है, तो जैसे ब्राउज़र में लोड होगी तो आपका जो एक ब्राउज़र है वो आपको देता है, एक जगह दे देता है। जैसे कि ये देख रहे हो कॉर्नर है, चारों कॉर्नर, इनको मान लो आपकी पेरेंट है, पेरेंट डोम है। डोम एक टाइप से ऑब्जेक्ट मान लो, ठीक है, जो कि मेन ऑब्जेक्ट होता है। बाकी आप उसके अंदर जितने भी डिव्स बनाते हो या फिर जितने भी और एलिमेंट्स डालते हो वो उसके चाइल्ड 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 नोड्स होते रहेंगे, ठीक है, एज ए ट्री नोड्स, ठीक है, उस टाइप से मान लो, ठीक है। तो डोम और कुछ नहीं है, जो आपका जो आपको साइट लोड होने के बाद जो आपको ब्राउज़र एक प्रोवाइड कराता है उसको हम डोम बोलते हैं, ठीक है। तो डोम बस इतनी ईजी चीज़ है डोम, ठीक है। उसके बाद देखते हैं कि जो H T M L के अंदर I D और क्लासेस क्या होती हैं। तो देखो सबसे पहले बात करते हैं I D की। देखो देखो I D होती है, ये I D एक selector है, ठीक है, बट I D और क्लासेस में डिफरेंस एक है, जो क्लासेस हैं वो मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स को दे सकते हैं, मल्टीपल एलिमेंट्स को दे सकते हैं, बट I D है, ये I D unique होती है, हम इसको I D को एक ही एलिमेंट्स को देते हैं। इसका क्या मतलब है, देखो I D को हम यूनिक यूनिक मानते हैं, ठीक है। जैसे कि अभी मैं डाल दूँ डिव, डिव डॉट डॉट का मतलब जैसे डिव बना दिया, डिव के अंदर सबसे पहले मैं डालता हूँ आईडी, आईडी में इसके दे दी div I D, div I D दे दी, ठीक है। मैंने इसमें डाल देता हूँ name, this is the div I D, okay, ठीक है। डिव आईडी क्या एक selector है, ठीक है। अब अगर इसमें अगर आपको डिव पे अगर आईडी पे कोई सीएसएस लगानी है तो आईडी को आप कैसे करोगे, देखो आईडी को सिलेक्ट करने का है, अगर आप क्लासेस को हो तो आपको डॉट से होगा, अगर आप आईडी से हो तो आपका इससे होगा, हैश से होगा, ठीक है। हैश मैंने डाल दी डिव आईडी, ठीक है, ये हो गया। मैं इसके अंदर लगाता हूँ बैकग्राउंड कलर, बैकग्राउंड कलर देता हूँ एक्वा, ओके। इसको मैं अगर करता हूँ स्टॉप, वापस करता हूँ ओपन, तो ये देखो मैंने इसके अंदर लगा दी थी ये, तो ये मेरी आईडी है, आईडी को लगा के मैंने इसको कर दी, ठीक है। आईडी हम यूज़ करते हैं एक एलिमेंट्स को यूनिक डिफाइन करने के लिए, ठीक है। ये हो गई आईडी। अब मैं class बना लेता हूँ, ठीक है, एक इसी की बना लेता हूँ, आईडी को कर देता हूँ class, ठीक है, class, ठीक है, class कर दी div class, okay, this is a div class, okay. अब देखो अगर मैं अब इसको सेव कर दिया, अब देखता हूँ ऊपर वाले में तो ये है बट नीचे वाले में ये नहीं हुआ, because इसको हमने सेलेक्ट करके इसकी प्रॉपर्टीज़ नहीं दी है यहाँ पे। तो class की प्रॉपर्टी देने के लिए हम क्या करेंगे, देखो आईडी के लिए हमने किया हैश यूज, class के लिए होता है डॉट यूज, ठीक है, डॉट class का नेम डिव डॉट class, ठीक है। जैसे class का नेम दिया, मैं इस पर कुछ भी प्रॉपर्टीज़ डालूंगा, ये प्रॉपर्टीज़ होती है, प्रॉपर्टीज़ वैल्यूज़ होती है, ये प्रॉपर्टी है इसकी वैल्यू, ठीक है। जैसे कि अभी मैं यहाँ पे अगर बैकग्राउंड करता हूँ, बैकग्राउंड कलर इसका मैं अगर कर देता हूँ ब्लैक और कलर कर देता हूँ इसका वाइट, ठीक है, वाइट, तो देखो अभी क्या होगा, तो इसका कलर तो हो गया ब्लैक बैकग्राउंड और कलर हो गया वाइट, बैकग्राउंड कलर ब्लैक हो गया और कलर हो गया इसका वाइट, ठीक है। और इसका कलर है ब्लैक और बैकग्राउंड कलर है एक्वा, ओके, हाँ, तो देखो ये हो गया। अब इसके बाद ये होता है अपने पास दो सिलेक्टर हो गए, आईडी और क्लासेस, ठीक है। इसके बाद तीसरा सिलेक्टर होता है अपने पास एलिमेंट selector. अब देखो एलिमेंट selector क्या होता है, एलिमेंट selector होता है आपका, जैसे कि ये डिव है, अगर डिव आप सब के सब डिव को एक साथ डालना हो, जैसे कि अभी मान लो मैंने ये है, इनको मैंने कमेंट आउट कर दिया, ठीक है, कमेंट आउट कर दिया। कमेंट आउट देखो सीएसएस के अंदर कमेंट आउट करना कैसे है, अभी तो मैं शॉर्टकट से यूज़ कर रहा हूँ, बट कमेंट आउट आपको आपको करना है सीएसएस के अंदर, तो देखो ईजी है। सीएसएस के अंदर आपको कमेंट आउट करने के लिए कि पहले स्टार इसको, ठीक है, कुछ भी डाल दो, this is the comment in the C S S हो गया, फिर स्टार एंड क्लोज, ओके, ये आपका होता है comment out in C S S, ठीक है, ओके। अब मैं इसको एक बार कमेंट आउट कर देता हूँ, इन सबको कमेंट आउट कर दिया। मेरे को मान लो जितने भी डिव है मेरी पूरी एप्लीकेशन, उनको मेरे को सबको प्रॉपर्टी देनी है, एक मतलब जितने भी सबको एलिमेंट प्रॉपर्टीज देनी है, ठीक है। तो मैं डाल देता हूँ डिव, सिंपल है, डिव को डाला, डिव के बाद मैं करता हूँ बैकग्राउंड कलर, क्या करूँ, ब्लू, ओके, से ब्लू किया, ये देखो जितने भी डिव हैं सबकी ब्लू हो गई। अब आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, आपको लग रहा होगा कि ये दोनों वैसे हो गई, बट मैं यहाँ पे एक को बी आर ए करके दिखाता हूँ, ठीक है। अब देखो ये जितने भी डिव होंगे ना यहाँ पे, अगर दस भी डिव होंगे तो जितने भी डिव हैं सबकी सबकी बैकग्राउंड को प्रॉपर्टी जितने भी डिव है सब पे ये लागू होगी। मैं इसका अगर कलर भी चेंज कर देता हूँ कलर, तो ये भी इन पे लागू हो जाएगा, ठीक है। देखो कलर किया तो कलर भी देखो वाइट हो गया, ठीक है। ये अपने पास selector है, एक तो एलिमेंट selector है, एक आईडी selector है, class selector. आशा आशा करता हूँ आपको ये तीन तीनों समझ में आ गए होंगे कैसे हम सिलेक्ट करते हैं, ठीक है, कैसे आईडी सिलेक्ट करते हैं, कैसे class सिलेक्ट करते हैं और कैसे एलिमेंट सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। सिलेक्ट करके उन पर वो कैसे करते हैं, मतलब प्रॉपर्टीज़ कैसे लगाते हैं, वो भी समझ में आ गया होगा। और हमने बात कर ली कि सीएसएस के पास अपने तीन टाइप की सीएसएस होती हैं, ठीक है। इसके बाद अपने पास इस पर कुछ चीज़ें होती हैं जो कि होते हैं यूनिवर्सल, जो कि हम पूरे डोम उस पर लगाना चाहें तो वो कैसे लगाएंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं, जैसे class है, अगर आप एक साथ तीन चार class को एक ही प्रॉपर्टीज़ देना चाहते हो तो वो कैसे दोगे, ठीक है। तो देखो वो ईजी है, वो कैसे देंगे। मैं अगर आपको अभी इसको कर देता हूँ कमेंट आउट, ठीक है, ओके। अभी इसको फ़िलहाल तो कमेंट आउट कर देते हैं इसको, ठीक है। ये हो गया डिव। अब मैं एक डिव और बना देता हूँ, ठीक है, डिव, ठीक है। अब डिव के अंदर डाल देते हैं content, this is the another div, मैंने डाल दिया। इसके अंदर एक class डाल देता हूँ मैं, class div class one, okay. मैंने ये class दे दी इसके अंदर, ठीक है। अब इस ये जो प्रॉपर्टी ऊपर वाली डिव की वो भी मैं चाहता हूँ कि इसमें लग जाए, बट class दोनों की डिफरेंट है, तो मैं कैसे करूँगा, यहाँ पे ही लगा दूंगा एक और, ठीक है। ये लो, जैसे मैंने एक और लगाई ऐसे, अब देखो इसके अंदर इसकी जो प्रॉपर्टी है वो इसके अंदर आ गई, ठीक है, इसकी प्रॉपर्टी इसके अंदर आ गई, मिनट, ये देखो, ठीक है। इसकी प्रॉपर्टी और इसकी दोनों की प्रॉपर्टीज होगी सेम। अगर आपको यहाँ पे मैं बी आर टेक करके दिखाता हूँ, ये देखो। अब इसमें अगर मैं कुछ चेंज करूँगा इस class में तो इसमें भी चेंज होगा, ठीक है, दोनों की सेम class हो गई है। और वही मैं अगर इसकी class और उसकी class ही दोनों की सेम कर दूँ, जैसे class, ठीक है, अब दोनों की सेम class है तो दोनों पे same C S S apply होगी, ठीक है। बट वो हम आईडी में आईडी एक पर्टिकुलर एलिमेंट को देते हैं, बट क्लासेस हम कितने को भी दे सकते हैं, ठीक है, और कितनी क्लासों के साथ हम सीएसएस लगा सकते हैं, ठीक है। और हम ऐसे भी कर सकते हैं, पर्टिकुलर जो एक एलिमेंट है उसके अंदर की सिलेक्ट कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, जैसे कि अभी मैं आपको बता दूं, जैसे ये डिव है, इस डिव के अंदर मैं डाल देता हूँ एच वन टैग डाल देता हूँ, ठीक है। डिव के अंदर डाल दिया मैंने एच वन, ठीक है। एच वन के अंदर डाल दिया hello, this is the H one tag in the div, ठीक है। अभी जो जितनी भी सीएसएस लगाई है उसको मैं भी कमेंट आउट कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे देखो इसके अंदर लगाना चाहता हूँ ओनली किसके अंदर, ये जो डिव class है ना, सबसे पहले class सेलेक्ट की मैंने, class डिव class, ठीक है, इसकी मैंने class सेलेक्ट कर ली। class सेलेक्ट होने के बाद मेरे को इम्प्लीमेंट करना, स्पेस दिया, फिर जो एच वन टैग है उस पर करना, तो इसके अंदर जो एच वन है उसके ऊपर सी एस एस लगा दो। अंदर वाले कलर क्या है इसका, मेरे को कलर चेंज करता हूँ अभी, ठीक है। तो कलर कर देता हूँ मैं इसका blue, that should be good, ठीक है। मैंने इस एच वन का hello this is the H one tag in the div, ठीक है, इसका मैंने कलर किया है, ये देखो hello this in the H one tag in the div, तो इस पर्टिकुलर इस इसका कलर चेंज हुआ है, ठीक है। और वही मैं आपको अगर दिखाऊं ये दोनों अलग चीज़ है या नहीं है, ठीक है, तो देखो इसका मैं बताता हूँ। अभी देखो यहाँ पे डाल रहा हूँ this is the all और, ठीक है। अभी देखो इसका है this is the और, ये अलग है और इसका कलर अलग है, because जब जितने भी ये जो class है, ये जो सेलेक्ट किया मैंने वो लगेगा ओनली एच वन पे, क्योंकि मैंने इसके इसको बताया जो डिव है, डिव class, इसका इस डॉट का मतलब class, class के बाद डिव class, डिव class कौन से का है एलिमेंट का, इस class का एलिमेंट। फिर इसके अंदर ये चेक करेगा, इसके अंदर एच वन, एच वन इसको मिल गया यहाँ पे, तो एच वन के अंदर ये प्रॉपर्टीज लगा दो, ठीक है। वही मैं अगर इस ये एच वन इसको अगर हटा दूँ, अब मैं करूँ तो अब ये और ये ये पूरा ये पूरा हो गया, ठीक है। ये कैसे हुआ, देखो एच वन है, ये H, जैसे class डिव, जिसकी class डिव ये है डिव class, इसकी और इसकी, तो इन पूरों कर देगा। वही मैं अगर यहाँ पे अगर एच वन करता हूँ, जैसे एच वन किया तो इस पर्टिकुलर इस पर class अप्लाई हो गई, ठीक है। आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा कि ये कैसे वर्क हो रहा है, ठीक है। अगर नहीं आ रहा तो देखो आप टेंशन मत लो, ठीक है। हम जैसे जैसे प्रोजेक्ट करेंगे धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, आपको सब धीरे धीरे कन्फ्यूजन दूर होते रहेंगे। Because जब फर्स्ट टाइम अगर सी एस एस अपने करते हैं ना, एक इस टाइप के आने नॉर्मल है, बट जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे ये चीज़ें दूर हो जाएंगी, ठीक है। क्योंकि हर एक बंदा, मैं भी उसी टाइम पे आपकी तरह ही मैं था, जितना आपको एक्सपीरियंस, आपको डर लगता है मेरे को भी लगता था, बट आज देख रहे हो आप, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं, होता है अपने पास यूनिवर्सल selector. यूनिवर्सल selector का क्या मतलब है कि मैं पूरे बॉडी के अंदर जितना भी उस पर पूरे पे ही लगाना चाहूँ कुछ भी, तो वो कैसे लगाएंगे। तो देखो उसका अपने पास टैग होता है, जो डोम है, डोम पे कुछ लगाना हो अपने को तो उसका होता है स्टार येलो। अब इस पर अगर मैं लगाना चाहूँ बैकग्राउंड कलर, तो बैकग्राउंड कलर इसका कर देते हैं ब्लैक, ठीक है। इसका अब जैसे मैंने ये किया, ये पूरी जो डोम है, डोम अभी देखा था हमने डोम क्या होती है, डोम मैंने आपको बताया था डोम क्या होती है। डोम एक पूरा ऑब्जेक्ट होता है जो आपको ब्राउजर प्रोवाइड कराता है साइट लोड के टाइम पे, ठीक है। तो ये डोम के अंदर प्रॉपर्टीज लगा देगा, जैसे अभी मैं करता हूँ, देखो आपकी पूरी की पूरी डोम हो गई है ब्लैक कलर, ठीक है। अगर मैं इसके अंदर इनर कलर कलर अगर करता हूँ वाइट, ठीक है, तो ये पूरी प्रॉपर्टीज इन सब पे लागू होगी, because ये डोम जो मेन रूट रूट ट्री का जो रूट होता है वही ये है, उसको सिलेक्ट करने के लिए हम स्टार डालते हैं, ठीक है। ये भी काफ़ी जगह यूज़ होता है, ठीक है। बाकी हमने कमेंट देख लिया क्या होता है, तो एक बार देखो इस वीडियो के अंदर काफ़ी कंटेंट हो गया, तो मैं उसको पूरा समराइज़ कर देता हूँ एक बार, ठीक है। तो देखो हमने सबसे पहले देखा था कि आईडी क्या होती है, class क्या होती है, उसके बाद जो एलिमेंट उसको कैसे सिलेक्ट करते हैं, फिर class है, class के अंदर कोई एलिमेंट है उसको अगर हम class के थ्रू उस एलिमेंट को एक्सेस करना चाहें वो कैसे करते हैं, और यूनिवर्सल हम अगर सब एलिमेंट्स को एक प्रॉपर्टीज देना चाहें तो वो कैसे देते हैं, वो हमने देखा था। उसके बाद हमने देखी थी डोम क्या होती है, आईडी कैसे देते हैं, आईडी पे कैसे सीएसएस लगाते हैं, क्लासेस पे कैसे सीएसएस लगाते हैं, क्लासेस कैसे देते हैं, ठीक है। बाकी उससे पहले वाले में वीडियोज़ में हमने देखी थी, जैसे ये वाला था, इसके अंदर हमने देखी थी कि एक जो स्टाइल कितने टाइप की होती है, इनलाइन स्टाइल कौन सी होती है, इंटरनल स्टाइल कौन सी होती है, एक्सटर्नल स्टाइल कौन सी होती है, कैसे इनको लिंक करते हैं। अगर फिर भी आपको देखो कोई दिक्कत आती है ना तो फ्री टू फॉल आप कमेंट कर सकते हो। मेरा पर्सनल Instagram का हैंडलर है, उस पर आप मेरे को पर्सनली आके मैसेज पूछ सकते हो, आपको कोई दिक्कत आ रही है वो आप मेरे से पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और आपको कुछ लगता है कि इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, या फिर कंटेंट थोड़ा फास्ट जा रहा है या स्लो जा रहा है, या फिर कंटेंट में किसी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, या फिर आप कुछ बोलना चाहते हो, जैसे कि कुछ बोलते ना, अब मैं देखो मेरे हिसाब से मैं अच्छा बना रहा हूँ, अच्छा प्रोवाइड कर रहा हूँ, बट वही है जो चीज़ें मेरे को अगर नहीं लग रहा, नहीं समझ पा रहा हूँ, तो आप मेरे को बताओगे तो उस पर ऑफकोर्सली वर्क किया जाएगा, एक अच्छा कंटेंट प्रोवाइड होगा आपको भी, ठीक है, आपको भी फ़ायदा होगा उस चीज़ से, ठीक है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको एंजॉय कर रहे होगे, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और ये प्लेलिस्ट है इसको आप एक्सेस कर लो, इस प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, टेक केयर, बाय बाय।